हेलो बच्चों, स्टार्ट करते हैं आज lecture number one, cell cycle and cell division. What is the cell cycle? Cell cycle होती क्या है? द ग्रोथ ऑफ सेल, यानी सेल की साइज का बढ़ना, and replicates the genetic material and other constituents, genetic material और दूसरी चीज़ों को डबल करना, and then divide into two daughter cell, और दो डॉटर सेल में डिवाइड हो जाना। इस पूरे प्रोसेस को मिला के हम क्या बोलते हैं? Cell cycle. पूरे प्रोसेस को मिला के क्या बोला जाता है? Cell cycle बोला जाता है। तो एक्चुअल में cell cycle है क्या? आइए इससे पहले थोड़ा सा कुछ और देख लिया जाए। इससे पहले आइए हम देखते हैं ऑर्गेनिज्म को। <clears throat> अगर हम ऑर्गेनिज्म की बात करें तो इस अर्थ पे जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं उसे हम टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। चाहे तो ये तुम्हारे यूनिसेलुलर होंगे, कैसे होंगे? यूनिसेलुलर या मल्टी सेलुलर, ठीक है। अगर यूनिसेलुलर की बात करें, जैसे अमीबा यूनिसेलुलर है, बैक्टीरिया यूनिसेलुलर है, यीस्ट यूनिसेलुलर है, तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की बात करें तो इनकी लाइफ की जो स्टार्टिंग है वो कहाँ से होगी? सिंगल सेल से होगी, और फिर ये सिंगल सेल पे क्या होंगे? ख़त्म भी हो जाएंगे। अगर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की बात करें, ठीक है, जैसे ह्यूमन की बात कर लो, ह्यूमन क्या है? मल्टी सेलुलर। तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के लाइफ की स्टार्टिंग भी कहाँ से होती है? सिंगल सेल से ही होती है। जैसे अगर ह्यूमन की बात करूँ तो ह्यूमन की स्टार्टिंग कहाँ से होती है? जाइगोट से, क्योंकि मेल और फीमेल सेल, आ, मेल और फीमेल गैमेट मिलते हैं, बनता क्या है? जाइगोट, जो कितनी सेल का होता है? सिंगल सेल का होता है। फिर यही सेल क्या करती है? डिवाइड करती है, एक से दो बनाती है, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, यानी नंबर ऑफ सेल को बढ़ाती है और फिर हमारे पूरे बॉडी का फॉर्मेशन हो जाता है। यानी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की स्टार्टिंग भी कहाँ से हो रही है? सिंगल सेल से ही हो रही है, ठीक है। तो कह रहा है कि हम कह सकते हैं कि इस अर्थ में जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है ना, सारे के सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म, चाहे यूनिसेलुलर हो या मल्टी सेलुलर हो, सभी की लाइफ की स्टार्टिंग कहाँ से होती है? सिंगल सेल से ही होती है, ठीक है। अब ये सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म, ठीक है, सॉरी, ये सिंगल सेल जाइगोट से ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म तुम्हारा बनेगा कैसे? तो हमारी जो सेल होती है, <clears throat> जो सेल होती है इसके पास प्रॉपर्टी होती है ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन की, ठीक है। ग्रोथ और रिप्रोडक्शन की क्या है? प्रॉपर्टी होती है, और ये प्रॉपर्टी हर ऑर्गेनिज्म के पास होती है। जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है ना, सबके पास ये ग्रोथ और रिप्रोडक्शन की प्रॉपर्टी होती है, और यही प्रॉपर्टी क्या है? सेल के पास भी है। ये बताओ, कभी हम छोटे थे, ठीक है, आज हम इतने बड़े हो गए, यानी ग्रोथ हो गई। आज हम अकेले हैं, कल शादी होगी, हमारे बच्चे होंगे, तो ये क्या है? रिप्रोडक्शन है। तो ग्रोथ और रिप्रोडक्शन की प्रॉपर्टी क्या है? सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म के पास है, और वही प्रॉपर्टी हमारे सेल के पास भी होती है। सेल के पास, सेल मान लो कोई सेल है, आज इसकी साइज इतनी बड़ी है, ठीक है, कल हो सकता है इस सेल की साइज़ क्या हो जाए, इतनी बड़ी हो जाए, ठीक है। और सेल की साइज़ बढ़ रही है, यानी सेल की क्या हो रही है, ग्रोथ हो रही है। और ग्रोथ का मतलब क्या होता है, साइटोप्लाज्म का इंक्रीज होना, क्योंकि सेल के अंदर क्या होता है, लिक्विड पार्ट होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, साइटोप्लाज्म कहते हैं। तो ये साइटोप्लाज्म जब बढ़ेगा तो ये सेल तुम्हारी क्या हो जाएगी, सेल की साइज़ भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो ये क्या हो गई, सेल की साइज़ बढ़ गई, यानी सेल ग्रोथ हो गई। अब ये सेल क्या करेगी, डिवाइड करेगी, एक से दो सेल बना देगी, और सेल जो डिवाइड की है ये इसका क्या होगा, रिप्रोडक्शन, यानी सेल के पास ग्रोथ और रिप्रोडक्शन की प्रॉपर्टी है, और इसी प्रॉपर्टी की वजह से क्या होता है, तुम्हारा मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। क्योंकि जाइगोट एक सेल था तो इसकी क्या होगी, साइज बढ़ेगी, फिर डिवाइड होगा तो एक से दो बना लेगा, फिर उन दोनों की भी क्या हो गई, उन दोनों की भी क्या होगी, साइज बढ़ेगी और डिवाइड करेंगे, दो से चार बनेंगे, चार से, अ, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, बत्तीस से चौंसठ, ऐसे ही क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे और डिवाइड करके मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन कर देंगे। अब ये जो <clears throat> cell जो डिवाइड करके, सेल जो तुम्हारी डिवाइड कर रही है, तो डिवाइड करने के लिए सेल को क्या करना पड़ रहा है, सबसे पहले ये क्या करेगी, तुम्हारी ग्रोथ करेगी। ग्रोथ करने के बाद ये चीज़ों को क्या करती है, डबल करती है, ठीक है, यानी अपने जेनेटिक मटेरियल को क्या करेगी, डबल करेगी, जो तुम्हारे न्यूक्लियस के अंदर डीएनए है उसे डबल कर रही है। साथ ही साथ इसके जो अदर कॉन्स्टिट्यूएंट्स होंगे उन्हें भी ये क्या करेगी, डबल करेगी, यानी ग्रोथ करेगी, ग्रोथ के बाद चीज़ों को क्या करेगी, डबल करेगी, ठीक है, और डबल करने के बाद ये क्या होगी, तुम्हारी डिवाइड हो जाएगी, ठीक है, ये क्या हो जाएगी, डिवाइड हो जाएगी। तो ग्रोथ, फिर चीज़ों को डबल करना और फिर डिवाइड हो जाना, और ये पूरा प्रोसेस मिला के हमारा क्या कहलाता है, cell cycle कहलाता है। अब इन डिवाइड करके जो डॉटर सेल बनी होंगी वो फिर क्या करेंगे, ग्रोथ करेंगे, डबल करेंगे, डिवाइड करेंगे, और यही क्या है, कंटिन्यू चलता रहेगा। तो ये जो ग्रोथ, चीज़ों को डबल करना और फिर डिवाइड हो जाना, यही, ये, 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 यही प्रोसेस हमारा क्या कहलाता है, cell cycle. क्या कहलाएगा, सेल साइकिल, cell cycle. अब हम cell cycle, अगर ड्यूरेशन ऑफ cell cycle की बात करें, ठीक है, अगर हम किसकी बात करें, ड्यूरेशन ऑफ cell cycle, तो cell cycle की जो ड्यूरेशन होती है ये वेरी करती है, यानी कोई सेल डिवाइड करने में कितनी टाइम लेगी ये क्या करती है, वेरी करती है। अलग-अलग ऑर्गेनिज्म या अलग-अलग टाइप की सेल के अंदर जो ड्यूरेशन है ना, ये भी क्या होती है, अलग-अलग होती है, ठीक है। यानी ड्यूरेशन ऑफ cell cycle जो होती है ये क्या करती है, वेरी करती है ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म, ठीक है, ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म, या कह सकते हो और सेल टू सेल, ठीक है, सेल टू सेल ये क्या करेगी, वेरी करेगी। फॉर एग्जांपल अगर हम ईस्ट की बात करें, ठीक है, ईस्ट, जो कि हमारा यूनिसेलुलर होता है, मान लो ये तुम्हारा एक ईस्ट है, अब ये ईस्ट क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है, डिवाइड करके क्या कर रहा है, दो डॉटर सेल यानी दो ईस्ट बना रहा है। तो इसे डिवाइड करने में सिर्फ और सिर्फ कितना लगेगा, 90 मिनट। कितना लगेगा, 90 मिनट लगते हैं। लेकिन अगर हम ह्यूमन सेल की बात करें, ठीक है, अगर हम किसकी बात करें, ह्यूमन सेल, मान लो ये तुम्हारी क्या हो गई, ह्यूमन सेल हो गई। अगर इस ह्यूमन सेल को डिवाइड करना है और डिवाइड करके ये क्या करिए, एक से दो सेल बना रही है, तो इसमें जो ड्यूरेशन लगती है वो तुम्हारा कितना होता है, 24 आवर्स। कितने, 24 घंटे लगते हैं। <clears throat> यानी ड्यूरेशन ऑफ cell cycle तुम्हारा क्या कर रहा है, वेरी कर रहा है organism to organism and cell type to cell type. यानी अलग अलग प्रकार की सेल है या अलग अलग ऑर्गेनिज्म है, इनके अंदर ड्यूरेशन ऑफ cell cycle भी क्या होगी, अलग अलग होगी। अब कह रहा है कि जब ये तुम्हारी सेल डिवाइड कर रही होगी तो ग्रोथ है, डबल है और डिवीजन है, ये cell cycle के अलग अलग फेज में होती है, ठीक है। ये क्या होगी, cell cycle के अलग अलग स्टेजेस पे ये सारे काम होंगे, कहीं पे ग्रोथ होगा, कहीं पे डबल होगा और कहीं पे डिवाइड करेगी। तो आइए देखें, ये हमारी एक साइकिल हो गई, ठीक है, ये हमारी क्या है, साइकिल है। तो कह रहे हैं cell cycle को हम क्या करते हैं, टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। कितने पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक होता है हमारा interphase, ठीक है, एक मिनट इसे हटा रहा हूँ। एक हमारा क्या होता है interphase और एक होता है M phase. ये हमारी क्या होगी, cell cycle. तो कह रहे हैं cell cycle में क्या होता है, cell cycle में क्या होता है, ये जो छोटी छोटा आ, आ, छोटा वाला गैप है, ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं, M phase, और ये जो बड़ा वाला है इसे हम क्या बोलते हैं, interphase. यानी जब सेल डिवाइड कर रही होती है तो वो कुछ टाइम तुम्हारे interphase में होती है और कुछ टाइम क्या होती है, M phase में होती है। तो अब interphase में कितना होगी और M phase में कितना होगी, तो होता क्या है कि अगर ह्यूमन सेल की बात करो तो ये कितना लिया था, 24 आवर्स से लिया था डिवाइड होने में। तो 24 आवर्स में से ये 23 आवर्स ये कहाँ पे निकालता है, interphase में। कहाँ पे निकालता है, interphase में। और near about one hour, one hour ये कहाँ पे देता है तुम्हारे M phase में। कहाँ पे जाता है, M phase में, ठीक है। यानी cell cycle यानी ड्यूरेशन ऑफ cell cycle जो है तो उसकी मैक्सिमम टाइम कंज्यूम कहाँ पे होती है, तुम्हारी interphase में होती है। कितनी होती है, मोर देन 95%। कितनी होती है, मोर देन 95% interphase में, और लेस देन 5% तुम्हारी कहाँ पे खर्चा होती है, M phase में खर्चा होती है। इसे ऐसे समझ लो कि एक तुम्हारी शादी हो रही है और दूसरा क्या है, तलाक है। तो शादी जब होगी तो शादी की जो तैयारी होती है ना उसमें काफ़ी टाइम लगता है। तो interphase को हम क्या कहेंगे कि ये तुम्हारा क्या है, शादी की तैयारी हो रही है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, शादी की तैयारी हो रही है। और फिर जब शादी हो जाती है, तलाक देना होता है, तो उसमें क्या है, बहुत ही कम टाइम लगता है। तो M phase को हम क्या कहते हैं कि इसमें क्या हो रहा है, तुम्हारा तलाक हो रहा है, ठीक है। तलाक में क्या होते हैं, लोग अलग होते हैं। तो <clears throat> interphase में क्या होती है, तैयारी होती है, और M phase में क्या होता है, तलाक होता है, यानी अलग होते हैं। यानी एक्चुअल जो, जो सेल डिवाइड कर रही है ना, वो सेल एक्चुअल में डिवाइड कहाँ पे करती है, M phase में ही करती है। अब interphase की बात करें तो interphase को हम फर्दर क्या करते हैं, तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, G one, S and G two. कितने पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, तीन पार्ट्स में, G one, S and G two. तो ये हमारा क्या हो गया, जी वन हो गया, ये क्या हो गया हमारा एस हो गया, और ये हमारा क्या हो गया, जी टू हो गया। अगर M phase की बात करें, ठीक है, ये तुम्हारा क्या है, ये तुम्हारा interphase है। अगर M phase की बात करें तो M phase को भी क्या किया जाता है, डिवाइड किया जाता है, prophase, मेटाफेज, anaphase और telophase. यानी M phase को भी क्या करोगे, डिवाइड करोगे, prophase, मेटाफेज, anaphase और telophase में। तो वन बाई वन करके सभी को देखना है। सबसे पहले बात करते हैं तुम्हारे interphase की। मान लीजिए हमारी कोई सेल है, ठीक है, ऐसा करिए नोट करना, नोट करिए, मैं इसे हटा रहा हूँ, ठीक है, इसे मैं हटा दे रहा हूँ। मान लीजिए ये एक हमारी सेल है, ठीक है, ये क्या है, सेल है, सेल है, इसके अंदर क्या होगा, लिक्विड पार्ट होगा जिसे हम साइटोप्लाज्म बोलेंगे। ये क्या है, न्यूक्लियस होगा, और न्यूक्लियस के अंदर हमारा क्या होगा, क्रोमोसोम होगा, ठीक है। ये क्या हो गया, क्रोमोसोम, जो उलझा हुआ होता है, ठीक है। क्रोमोसोम क्या होते हैं, उलझे हुए, जिसे क्रोमेटिन बोलेंगे। और इसी के ऊपर हमारा क्या होगा, जेनेटिक मटेरियल यानी डीएनए लगा होगा, ठीक है। इसी के ऊपर हमारा क्या होगा, डीएनए होगा। अब इस सेल को क्या करना है, डिवाइड करना है, यानी एक से दो सेल बनानी है। तो ये सेल जो है सबसे पहले इंटर करेगी कहाँ पे, तुम्हारे G1 phase में, interphase के G1 phase में इंटर करेगी। और interphase में कुछ नहीं होता है, सिर्फ क्या होती है, ग्रोथ होती है। interphase में क्या होगी, सिर्फ ग्रोथ होगी। और ग्रोथ का मतलब क्या है कि यहाँ पे जो साइटोप्लाज्म है, वो साइटोप्लाज्म में क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। और जब साइटोप्लाज्म में इंक्रीज होगा तो सेल की साइज क्या होगी, बढ़ेगी, ठीक है। उसके बाद तुम्हारा क्या है, s phase है। s phase को हम क्या कहते हैं, सिंथेसिस फेज कहते हैं। और यहाँ पे क्या किया जाता है, मटेरियल को डबल किया जाता है। अगर डीएनए डबल हो रहा है तो उसे रेप्लिकेशन बोलते हैं। तो कह रहे हैं s phase में कुछ नहीं होता, सिर्फ डबल होता है। अगर मान लीजिए तुम्हारी एनिमल सेल है तो एनिमल सेल के साइटोप्लाज्म के अंदर क्या होता है, तुम्हारा सेंट्रोसोम होता है। क्या होता है, सेंट्रोसोम होता है। तो s phase के अंदर न्यूक्लियस के अंदर तुम्हारा जेनेटिक मटेरियल यानी डीएनए डबल होगा, और एनिमल सेल है तो साइटोप्लाज्म के अंदर तुम्हारा सेंट्रोसोम भी डबल हो रहा होगा, ठीक है।
अब कह रहा मान लीजिए ये सेल जो है अभी G1 phase में है, तो इसके पास जो डीएनए है, डीएनए का डीएनए का अमाउंट मान लो टू सी है, कितना है, टू सी है। और ह्यूमन सेल है, ठीक है, तो मान लो क्रोमोसोम कितना है, 46, कितना क्रोमोसोम होता है, 46 होता है, यानी 23 पे है। अब कह रहा है s phase में जब ये पहुंचेंगे तो चीज़ें क्या होंगी, डबल होंगी। ये जो तुम्हारा सेंट्रोसोम है साइटोप्लाज्म के अंदर डबल हो जाएगा, जो डीएनए है वो न्यूक्लियस के अंदर डबल हो जाएगा, और ये तुम्हारा टू सी है तो ये डबल हो गया, कितना हो जाएगा, फोर सी हो जाएगा। लेकिन नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो तुम्हारा 46 था ये तुम्हारा 46 ही रहेगा, यानी <clears throat> s phase के अंदर क्रोमोसोम तुम्हारा डबल नहीं होता है, ठीक है। तो s phase में क्या होता है, चीज़ों को डबल किया जाता है, ठीक है। और डीएनए अगर डबल हो रहा है, यानी डीएनए से डीएनए का बनना क्या कहलाता है, रेप्लिकेशन। उसके बाद तुम्हारा क्या हो जाएगा, G2 phase हो जाएगा। और G2 phase में कुछ नहीं होती, सिर्फ क्या होती है, तुम्हारी प्रोटीन बनती है जो हेल्प करेगी M phase में, यानी जब सेल डिवाइड करनी होगी तो M phase में ये प्रोटीन हमारी क्या करती है, हेल्प करती है। उसके बाद सेल कहाँ पे पहुंचेगी, M phase में, और M phase में क्या होगी तुम्हारी सेल डिवाइड करेगी, यानी पहले कैरियोकाइनेसिस होगी, यानी न्यूक्लियर डिवाइड करेगा, उसके बाद क्या होगा, साइटोकाइनेसिस होगा। लेकिन कह रहा है कि मान लो अब यहाँ पे सेल तुम्हारी क्या होगी, डिवाइड होगी, ठीक है। अभी इसे वन बाई वन करके देखेंगे तो कह रहा है मान लो अब ये M phase में आई और M phase में आने के बाद ये सेल क्या करी, ये सेल क्या हुई तुम्हारी डिवाइड हुई और डिवाइड होकर दो सेल बना ली। अब हो सकता है कि ये सेल तुम्हारी फर्दर डिवाइड करें, या हो सकता है कि ये सेल तुम्हारी डिवाइड करना बंद कर दें। तो कह रहा है हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारी सेल ऐसी होती हैं जो कभी डिवाइड ही नहीं करती, या कभी-कभी कुछ सेल हमारे बॉडी के अंदर रहते हैं जो कभी-कभी डिवाइड करती हैं। जैसे हार्ट की सेल जो है वो डिवाइड नहीं करती है। ये जो हमारी एपिडर्मल सेल है ये सब क्या करती हैं, कभी-कभी डिवाइड करती हैं। जैसे अभी चोट लग जाए या यहाँ की सेल डेड हो जाए तो उन्हें रिप्लेस करने के लिए ये सेल क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो कह रहा है ऐसे सेल जो डिवाइड नहीं करती या कभी-कभी डिवाइड करती हैं वो cell cycle से क्या होती हैं, बाहर आ जाती हैं, और cell cycle से बाहर आगे वो क्या होती हैं, जी not stage में चली जाती हैं। और जी not stage में, जी not stage जो होता है ये क्या होता है, इनएक्टिव स्टेज है। यहाँ पे सेल आके आराम से पड़ी रहती हैं। लेकिन कह रहा है कि जो सेल तुम्हारी जी not stage में चली जाएंगी ना, वो सेल भी तुम्हारी क्या होगी, मेटाबॉलिकली एक्टिव होगी, ठीक है। और फिर जब हमें डिवाइड कराने की जरूरत होगी तो फिर हम इसे कहेंगे भैया चलिए फिर से डिवाइड करना है, तो ये फिर क्या होगी, जी नॉट से तुम्हारे G1 में आ जाएगी। यानी जी नॉट में तुम्हारे सेल क्या होती है, मेटाबॉलिकली एक्टिव रहती है, और ऐसी सेल जिन्हें डिवाइड नहीं करना होता वो cell cycle से निकल के कहाँ पे चली जाती हैं, जी नॉट में चली जाती हैं, ठीक है। I hope इतना समझ में आ गया होगा। देखिए मैं इसे हटा रहा हूँ, ओके। अब इसके बाद बात करते हैं M phase की। कह रहे जो तुम्हारा M phase है, M phase में तुम्हारा कैरियोकाइनेसिस भी होगी और साइटोकाइनेसिस भी होगी। आइए देखें, ठीक है, ये तुम्हारा क्या है, M phase है। कह रहे हैं M phase में क्या होता है तुम्हारा, कैरियोकाइनेसिस, और यहीं पे क्या होगा तुम्हारा, साइटोकाइनेसिस। कैरियोकाइनेसिस क्या होता है, डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस। कैरियो माने क्या होता है, न्यूक्लियस, काइनेसिस माने क्या होता है, डिवाइड होना। अगर न्यूक्लियस डिवाइड हो रही है तो उसे हम क्या बोलते हैं, कैरियोकाइनेसिस। साइटो माने क्या है, सेल, और काइनेसिस माने डिवाइड। अगर सेल डिवाइड हो रही है तो उसे हम क्या कहते हैं, साइटोकाइनेसिस। तो एक्चुअल जो डिवीजन है वो तुम्हारा, यानी तलाक कहाँ पे होगा तुम्हारा, M phase में होगा। यानी M phase में पहले कैरियोकाइनेसिस होगी, उसके बाद साइटोकाइनेसिस होगी। अब ये जो कैरियोकाइनेसिस है ना, इसे, इसका जो स्टेज है इसे हम कितने पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, पांच। यानी ये जो पांच सॉरी चार स्टेज, ये जो prophase, मेटाफेज, anaphase और telophase ये जो दिया गया है, ये तुम्हारा किसका है, कैरियोकाइनेसिस का स्टेज है। और telophase के बाद तुम्हारी क्या होती है, साइटोकाइनेसिस होती है। तो आइए वन बाई वन करके देखें कि prophase में क्या होता है, meta phase में क्या होता है, anaphase में क्या होगा, telophase में क्या होगा। ठीक है, तो ये मैं हटा रहा हूँ। ये हमारी एक सेल है, ठीक है, और ये सेल के अंदर क्या है, न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस के अंदर ये क्या है हमारा, यहाँ पे जेनेटिक मैटर क्रोमोसोम पड़ा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे जो क्रोमोसोम होता है ऐसे उलझा हुआ पड़ा होता है, ठीक है। अब इसे डिवाइड करना है तो ये जी वन एस और जी टू तो हो गया। अब ये कहाँ पे पहुँची तुम्हारी, prophase में। कहाँ पे पहुँची, prophase में। तो कह रहे हैं जब ये prophase में पहुँचती है तो prophase की पहचान क्या है कि जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है ये ब्रेक होने लगती है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या होगी तुम्हारी, ब्रेक होने लगेगी। अब न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जब ब्रेक होने लगेगी तो इससे लगा हुआ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है वो भी क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा। न्यूक्लियर न्यूक्लियोलस भी क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा। और इसके अंदर जो क्रोमेटिन पड़ा हुआ है उसका क्या होता है, कंडेंसेशन होने लगता है, यानी कंडेंस होने लगेगा, ठीक है। अभी मान लो ये ऐसे उलझा हुआ है, ठीक है, अब ये क्या होगा, इस तरीके से ऐसे लिपटने लगेगा, कंडेंस होने लगेगा। और जब कंडेंस होने लगेगा तो हमारा क्रोमोसोम हमें दिखने लगेगा कि दो क्रोमेटिड से मिलके बना हुआ है, ठीक है। यानी prophase में क्या होगा, तुम्हारे ये ये सेल कहाँ पे पहुंची, तुम्हारे prophase में, ठीक है। और जब ये prophase में पहुंचेगी तो ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या हो जाएगी, गायब हो जाएगी, ठीक है। यानी at the end of the prophase ये पूरी तरीके से न्यूक्लियर मेम्ब्रेन गायब हो चुकी होगी, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम गायब हो चुका होगा, न्यूक्लियोलस गायब हो चुका होगा, और ये जो तुम्हारा ये जो तुम्हारा क्रोमेटिन था ये कंडेंस हो गया होगा, ठीक है। ये क्या हो, इसका क्या हुआ होगा, इसका कंडेंसेशन होने लगा होगा। और जब कंडेंसेशन होने लगा होगा तो हमें दिखने लगा होगा कि ये हमारा, ये हमें in the form of chromosome, chromosome के फॉर्म में दिखने लगा होगा। और एकदम, हाँ सॉरी, ये क्रोमोसोम के फॉर्म में दिखने लगा होगा कि ये दो सिस्टर क्रोमेटिड से मिलके बना हुआ है, ठीक है। ये क्या है, दो सिस्टर क्रोमेटिड से मिलके बना हुआ है, ठीक है। ये क्या है, दो सिस्टर क्रोमेटिड से मिलके बना हुआ है।
अब जब ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पूरी तरीके से गायब हो गई है तो ये जो क्रोमोसोम है ये क्या होंगे, साइटोप्लाज्म के अंदर फैल, फैल जाएंगे। और जब पूरी तरीके से ये गायब हो जाती है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तो यही इंडिकेट करता है कि prophase ख़त्म हो गई है। अब स्टार्ट क्या होगी तुम्हारी, मेटाफेज। क्या स्टार्ट होगी, मेटाफेज स्टार्ट होगी। कह रहा है कि जो कंडेंसेशन तुम्हारा prophase में स्टार्ट हुआ था वो कंप्लीट कहाँ पे होता है, मेटाफेज में। यानी जो पूरी तरीके से जो ऐठन लग रही है वो पूरी तरीके से कहाँ पे लग चुकी होती है, M phase में और सॉरी मेटाफेज में। और मेटाफेज में जब कंडेंसेशन कंप्लीट हो जाएगा तो क्रोमोसोम सबसे मोटा कहाँ पे दिखाई देगा, मेटाफेज में। यानी अगर हमें क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर या बिहेवियर की स्टडी करनी हो तो किस स्टेज में पढ़ेंगे, मेटा स्टेज में, क्योंकि सबसे क्लियर हमें क्रोमोसोम इसी स्टेज में दिखाई देगा, ठीक है। और कह रहा है कि prophase में एक और होता है कि जो सेंट्रोसोम तुम्हारा डबल हुआ था ना, जो सेंट्रोसोम तुम्हारे डबल हुए थे, ये सेंट्रोसोम, ये जो सेंट्रोसोम तुम्हारे डबल हुए थे, ये अपोजिट पोल की तरफ जाने लगते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, अपोजिट पोल की तरफ जाने लगते हैं। अब M phase में क्या होगा तुम्हारा, M phase में क्या होगा कि कंडेंसेशन क्या है, कंप्लीट हो गया, यानी एकदम साफ साफ हमें दिखने लगेगा कि जो क्रोमोसोम है वो दो सिस्टर क्रोमेटिड से मिलके बना है, ठीक है। क्रोमोसोम कितनी सिस्टर क्रोमेटिड से मिलके बना हुआ है, दो सिस्टर क्रोमेटिड से मिलकर बना हुआ है। और ये दोनों सिस्टर क्रोमेटिड क्या हैं, आपस में जुड़ी हुई हैं, ठीक है, सेंट्रोमियर द्वारा। किसके द्वारा जुड़ी हैं, सेंट्रोमियर द्वारा। और ये जो सेंट्रोसोम जो अपोजिट पोल की तरफ जा रहा था, ठीक है, ये कहाँ पे पहुंच गए, अपोजिट पोल पे पहुंच गए होंगे। और इनसे क्या है, माइक्रोट्यूब्यूल निकल रही होगी, ठीक है। इनसे क्या निकल रही होगी, माइक्रोट्यूब्यूल, ठीक है। इनसे क्या है, माइक्रोट्यूब्यूल निकल रही है। और ये माइक्रोट्यूब्यूल आके इस सेंट्रोमियर के सरफेस से अटैच होगा। और इस सेंट्रोमियर के सरफेस पे क्या होता है, एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, काइनेटोकोर। क्या बोला जाता है, काइनेटोकोर, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ से माइक्रोट्यूब्यूल आएगा और इसके काइनेटोकोर से अटैच हो जाएगा, यहाँ पे इस काइनेटोकोर से, यहाँ पे इस वाले काइनेटोकोर से, और ये आएगा इस वाले काइनेटोकोर, ये भी इस काइनेटोकोर, काइनेटोकोर, इस काइनेटोकोर, और ये इस काइनेटोकोर से क्या हो जाएगा, अटैच हो जाएगा। अब मेटाफेज में इस काइनेटोकोर से अटैच होने के बाद ये क्या करेंगे, ये क्या करेंगे कि सारे क्रोमोसोम को सेल के सेंटर पे लेके चले आएंगे, ठीक है। ये अभी मेटाफेज ही चल रही है, ठीक है। ये सारे क्रोमोसोम तुम्हारे कहाँ पे आ जाएंगे, ये सारे क्रोमोसोम हमारे कहाँ पे आ गए, मेटाफेज, मेटाफेज में कहाँ पे आ गए, सेंटर पे आ गए, जिसे हम क्या बोलते हैं, मेटाफेज प्लेट बोलते हैं, ठीक है। यहाँ से रस्सी आ रही थी, ये रस्सी कहाँ है, इनके काइनेटोकोर से लगी हो गई, ठीक है। ये तुम्हारा क्या बन गया, मेटाफेज प्लेट बन गया। अब इसके बाद तुम्हारा स्टार्ट क्या होता है, anaphase, ठीक है। इसके बाद तुम्हारा क्या स्टार्ट होगा, anaphase. कह रहा है anaphase में क्या है, कुछ नहीं होगा, सिर्फ कैंची चलेगी। अभी होता है यहाँ अगर बीचों बीच से मैं कैंची चला दूँ तो ये जो सिस्टर क्रोमेटिड जो आपस में जुड़े हैं सेंट्रोमियर द्वारा, ठीक है, ये क्या सेंट्रोमियर है, ये क्या कर रहे हैं, ये क्या करें, इन सिस्टर क्रोमेटिड को आपस में जोड़ के रखा हुआ है। अगर बीच में से मैं कैंची चला दूं तो ये सेंट्रोमियर टूट जाएगा और ये टूटेगा तो ये दोनों सिस्टर क्रोमेटिड क्या हो जाएंगी, अलग हो जाएंगी। तो anaphase में कुछ नहीं होगा, सिर्फ कैंची चलेगी और कैंची चलने की वजह से ये सिस्टर क्रोमेटिड्स क्या होती हैं, टूट जाती हैं। सिस्टर क्रोमेटिड्स क्या होंगी, सिस्टर क्रोमेटिड्स क्या होंगी तुम्हारी, टूट गई। और यहाँ से रस्सी इनसे क्या है, लिपटी हुई थी, ठीक है, जैसे ये माइक्रोट्यूब्यूल लिपटा हुआ था। अब टूटने के बाद ये माइक्रोट्यूब्यूल क्या होता है, माइक्रोट्यूब्यूल क्या होता है, इन्हें खींचने लगता है। माइक्रोट्यूब्यूल क्या होता है, इन्हें खींचने लगता है अपोजिट पोल की तरफ। यानी ये जो सिस्टर क्रोमेटिड है इसे यहाँ इस वाले पोल की तरफ खींचेगा और इन्हें इस वाले पोल की तरफ खींचेगा, और यही क्रोमेटिड आगे चल के फ्यूचर के फ्यूचर के क्रोमोसोम है। इसके बाद मेटाफेज के बाद क्या, सॉरी anaphase के बाद क्या होगा तुम्हारा, telophase. और telophase में क्या होगा कि ये वाले जो क्रोमेटिड हैं वो इस पोल की तरफ पहुंच जाएंगे, ठीक है, कहाँ पहुंच जाएंगे, इस वाले पोल पे पहुंच जाएंगे, और ये तुम्हारे इस वाले पोल पे आ जाएंगे। अब ये होता है जब ये तुम्हारा खींच रहा होगा ना अपोजिट पोल की तरफ, तो सेंट्रोमियर कहाँ पे होगा तुम्हारा, आगे की तरफ होगा, और ये जो आर्म होंगे ये इसके पीछे पीछे आ रहे होंगे, ठीक है, ये इसके पीछे पीछे हैं, ठीक है। सेंट्रोमियर क्या होगा तुम्हारा, टुवर्ड the pole आगे आगे होगा, और ये इनके क्या पीछे पीछे जा रहे होंगे। और telophase में ये अपोजिट पोल पे पहुंच चुके होंगे, और अपोजिट पोल पे पहुंचने के बाद ये telophase क्या होता है, अपोजिट होता है किसका, prophase का। तो ये होता है prophase में क्या कंडेंसेशन स्टार्ट हुआ था, तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे, ये डीकंडेंस्ड हो जाएंगे, यानी अपनी आइडेंटिटी को ये क्या करेंगे, लॉस कर देंगे। ये आइडेंटिटी क्या करेंगे, लॉस कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे तुम्हारा क्या है, चीज़ें डिसअपेयर हुई थी, ठीक है, तो यहाँ पे चीज़ें क्या हो जाएंगी, अपेयर हो जाएंगी। यहाँ पे चीज़ें क्या हो जाएंगी, अपेयर, यानी इनके चारों तरफ क्या हो जाएगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आ जाएगा, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और न्यूक्लियोलस सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाएंगी। और ये तुम्हारा क्या है, कैरियोकाइनेसिस कंप्लीट हो गया, ठीक है। यानी telophase क्या है, <clears throat> लास्ट स्टेज होता है किसका, कैरियोकाइनेसिस का। अब कैरियोकाइनेसिस के बाद क्या होगा तुम्हारा, साइटोकाइनेसिस होगा, यानी ये सेल क्या होगी, बीच में से टूटेगी और एक सेल से क्या होगी तुम्हारी, दो सेल बन जाएगी, ठीक है। तो सिर्फ telophase यानी कैरियोकाइनेसिस का हो जाना ही तुम्हारा M phase कंप्लीट नहीं होता जबकि जब तक कि हमारी साइटोकाइनेसिस ना हो जाए। और साइटोकाइनेसिस होगी तो एक सेल से कितनी सेल बन गई तुम्हारी, दो सेल्स बन गई, ठीक है। अब साइटोकाइनेसिस होती कैसे है, तो एनिमल्स के केस में ये थोड़ा अलग है और प्लांट्स के केस में थोड़ा अलग है, ठीक है, दोनों का थोड़ा अलग अलग होता है। तो आइए देखें साइटोकाइनेसिस।
ये हमारी क्या हो गई, सेल हो गई, ठीक है। और सेल में तुम्हारा ये इस वाले पोल पे पहुंच गया था और ये इस पोल पे पहुंच गया था, और इनके चारों तरफ क्या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आ गई थी, ठीक है। यानी हमारी कैरियोकाइनेसिस कंप्लीट हो गई थी। अगर मान लो ये तुम्हारी एनिमल सेल है तो एनिमल सेल के आउटर मोस्ट कवरिंग क्या होती है, सेल मेम्ब्रेन होती है, और ये सेल मेम्ब्रेन हमारी कैसी होती है, लचीली होती है। तो यहाँ पे क्या होगा, ऐसे फ्रो बनेगा, सेल मेम्ब्रेन में क्या होगा, फ्रो बनेगा, ठीक है। और ये फ्रो क्या होगा, आगे की तरफ बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, और सेंटर पे आके ये फ्यूज़ हो जाएगा और एक सेल से क्या होगी, दो सेल बन जाएगी, ठीक है। यानी यहाँ पे क्या होगी, ये अंदर की तरफ क्या होगी, आउटग्रोथ बनेगी, ठीक है। सेल मेम्ब्रेन की क्या होगी, अंदर की तरफ आउटग्रोथ बनेगी, और ये आउटग्रोथ बढ़ते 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 कहाँ पे आएगी, तुम्हारे सेंटर पे आएगी, और सेंटर पे आके ये फ्यूज़ हो जाएगी, और जब फ्यूज हो जाएगी तो ये पार्ट एक अलग सेल हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, तुम्हारा एक अलग सेल हो जाएगा। यानी एनिमल के केस में क्या है, बाहर से अंदर की तरफ फ्रो बनेगा। फ्रो कहाँ से कहाँ बनेगा, बाहर से अंदर की तरफ। अगर यही तुम्हारी प्लांट सेल होती है, ठीक है, आइए देखें, अगर ये तुम्हारी क्या होती, प्लांट सेल होती है, तो प्लांट सेल की जो आउटर मोस्ट कवरिंग है वो क्या होती है, तुम्हारी सेल वॉल होती, ठीक है। इनके चारों तरफ क्या लगी होती है, सेल वॉल। और सेल वॉल जो है <clears throat> ये तुम्हारी क्या होती है, टफ होती है, तो ये अंदर की तरफ, ये अंदर की तरफ तुम्हारी धंसेगी नहीं। तो इनके केस में क्या होता है कि सेंटर से, ठीक है, सेल के सेंटर से क्या होता है, एक प्लेट बनती है, ठीक है, और ये प्लेट क्या होगी, सेंटर टू पेरीफेरी आगे की तरफ बढ़ती जाएगी, सेंटर टू पेरीफेरी यानी सेंटर से बाहर की तरफ जाएगी, और अपने अपने साइड की वॉल से जाके क्या हो जाएगी, टच हो जाएगी, और जब ये टच हो जाएगी तो ये एक सेल से क्या होगी, तुम्हारी दो सेल बन जाएगी, ठीक है। और ये जो सेल प्लेट बनी है, यही सेल प्लेट क्या होता है, तुम्हारा मिडल लैमिला होता है, ठीक है। ये एक सेल से ये क्या करेगी, डिवाइड की, डिवाइड की, एक सेल से क्या होगी, तुम्हारी दो सेल बन गई, और ये जो सेल प्लेट बनी थी, ये सेल प्लेट तुम्हारी क्या हो जाएगी, मिडल लैमिला हो जाएगी, ठीक है। <clears throat> समझ में आया? ये तो हमारा था mitosis, ठीक है। अब इसके बाद क्या है, meiosis. लेकिन इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले ना मुझे एक और चीज़ बतानी थी जो मैं भूल गया, तो आइए यहाँ पे बता दो। ये बताइए जो हमारी सेल है, ठीक है, ये जो हमारी सेल है ये कितने तरीके से डिवाइड कर सकती हैं, दो तरीके से। चाहे तो ये तुम्हारा क्या करेंगी, mitosis करेंगी, या ये तुम्हारी क्या करती हैं, meiosis करते हैं। अगर mitosis करेंगे तो एक सेल से तुम्हारी दो सेल बनेगी, और meiosis करेंगे तो at the end of the meiosis एक सेल से कितनी सेल बनती है, चार सेल बनती है। जो mitosis है ये किसके अंदर होता है, डिप्लॉयड सेल में होता है, ठीक है। मोस्टली डिप्लॉयड सेल के अंदर होती है और कुछ हैप्लॉयड सेल हैं जहाँ पे तुम्हारी mitosis होती है। अगर हम अपने बॉडी की बात करें ना, तो हमारे बॉडी की जो सेल है इसे सोमैटिक सेल कहते हैं, तो हमारी सारी सोमैटिक सेल के अंदर क्या होती है, mitosis होती है। सिर्फ जो जर्म सेल है जिससे गैमेट बनता है वहाँ पे क्या होती है, meiosis होती है। लेकिन कुछ हैप्लॉयड ऑर्गेनिज्म जैसे हनी बी, हनी बी में जो मेल होता है ड्रोन बोलते हैं, वो हैप्लॉयड होता है, तो वहाँ पे जो डिवीजन होता है, ठीक है, हैप्लॉयड है, और वहाँ पे जो डिवीजन होता है वो क्या होता है, तुम्हारा mitosis होता है। ऐसे ही कुछ प्लांट भी हैं जहाँ पे क्या होता है, तुम्हारा mitosis होता है, ठीक है, हैप्लॉयड सेल में mitosis होती है। यानी हम कह सकते हैं mitosis जो है ये हैप्लॉयड सेल में भी हो सकती है और डिप्लॉयड सेल में भी हो सकती है। लेकिन meiosis की बात करें तो meiosis सिर्फ और सिर्फ डिप्लॉयड सेल में ही होती है, ठीक है। I hope इतना समझ में आ गया होगा, आप इसे देखिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में meiosis के साथ। Okay, bye.